कैसे हो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल के ऊपर। अभी तक देखो दोस्तों, आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो और बेल बटन को यूज़ कर लो ताकि आने वाले कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो जाए और पैसे कमाने का कोई भी मौका आप गंवा ना दो। अगर आप लोग डायरेक्ट इक्विटी में इन्वेस्ट और ट्रेडिंग कर रहे हो तो आपके पोर्टफोलियो का 50% एलोकेशन म्यूचुअल फंड के अंदर होना चाहिए, क्योंकि अगर आप म्यूचुअल फंड में पोर्टफोलियो बनाओगे तो आपको पूरे मार्केट का एक्सपोजर मिलेगा। बल्कि आपने खुद पोर्टफोलियो बनाया होगा तो आपके पोर्टफोलियो में 10, 15, 20 स्टॉक्स से ज़्यादा स्टॉक्स नहीं होंगे। और आपकी प्रोफाइल को देखते हुए आपको कौन सा फंड सही रहेगा वह आपको जानना है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो, मैं फ्री ऑफ कॉस्ट आपको सजेस्ट करूँगा। सो VGUARD का चार्ट का स्ट्रक्चर देख रहा हूँ तो काफ़ी स्लो स्टॉक है, बहुत ही स्लो मूवमेंट में ये स्टॉक्स आगे बढ़ रहा है। बट लंबे समय का अगर मैं चार्ट का स्ट्रक्चर देखता हूँ तो वो यहाँ पर क्लियरली देखने को मिल रहा है कि ये स्टॉक्स लाइफ टाइम हाई लगाने के लिए एकदम से रेडी है, फुल स्ट्रेंथ अवेलेबल है। हर एक टाइम फ्रेम के ऊपर मैं यहाँ पर चार्ट का स्ट्रक्चर देख रहा हूँ तो फुल स्ट्रेंथ अवेलेबल है, ऐसा देखने को मिल रहा है। मेरे हिसाब से अभी भी बने रहना चाहिए और यहाँ से अगर फिर से कोई डाउनफॉल आता है तो वो हमारे लिए बहुत ही बढ़िया बाइंग अपॉर्चुनिटी दिखाई दे रही है। सो, मैं आपको जिस तरह से बता रहा हूँ वहाँ पर किसी को भी कैलकुलेटेड रिस्क लेना है तो और भी बाइंग करना हो तो कर सकते हो, क्योंकि स्टॉक के अंदर फुल स्ट्रेंथ बनी हुई है। यहाँ से लाइफ टाइम हाई भी स्टॉक्स आसानी से दिखा सकता है। अगर स्टॉक के अंदर यहाँ से थोड़ी पिटाई होती है या डाउनफॉल हमें देखने को मिलता है तो मेरे हिसाब से 265, 265 के आसपास पचास परसेंट क्वांटिटी बाय करनी चाहिए और दूसरी पचास परसेंट क्वांटिटी बाय करनी चाहिए समवेयर अराउंड 260 रुपीज़। और फिर वहाँ पर क्लोजिंग बेसिस के ऊपर आपको एक स्टॉप लॉस मेंटेन करना पड़ेगा, वो है 254 रुपीज़। सो VGUARD के अंदर अभी भी किसी को भी लोअर लेवल देखने को मिलता है और बाइंग करना है तो आप कर सकते हैं। 254 रुपीज़ उसका फाइनल स्टॉप लॉस है, लेकिन लोअर लेवल दिखाता है तो 50-50% क्वांटिटी में VGUARD के अंदर आपको बाइंग करना चाहिए।
फिर से बोल रहा हूँ, ऑलरेडी बाय किया हुआ है ये स्टॉक्स, लोअर लेवल पे बाय किया हुआ है, बने रहो इस स्टॉक के अंदर। अगर यहाँ से डाउनफॉल भी नहीं दिखा तो स्टॉक का इतना पोटेंशियल है, चार्ट का स्ट्रक्चर इतना सॉलिड बना हुआ है कि यहाँ से ये स्टॉक्स लाइफ टाइम हाई भी दिखा सकता है। और एक बार लाइफ टाइम हाई दिखा दिया तो स्टॉक्स नई टेरिटरी में चला जाएगा, मूवमेंट एकदम फास्ट आएगा। ठीक है, सो जिस तरह से बता रहा हूँ उसी तरह से आप लोग काम कीजिएगा, ज़रूर से आप लोगों का पैसा बनेगा।
मैं जो भी एनालिसिस कर रहा हूँ उसका डेमो लेक्चर का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला गया है, वो वीडियो देखिए, नॉलेज एक्वायर कीजिए, फिर काम कीजिए। कोई भी एक मेंटर चूज़ कीजिए, सीखिए और सीखने के बाद काम कीजिए।